अगर आप एक स्कूटी लबर हो और आपको एक बड़िया सा स्कूटी चाहिए तो आपको अपनी लिस्ट में TVS Jupiter को एक बर ज़रूर एट करनी चाहिए तो फिर आहिए जानते हैं TVS Jupiter के बारे में Looks के बारे में बात करें तो TVS Jupiter आपको classic modern looks में देखनी को मिल जाती है कलर के बारे में बात करें तो TVS Jupiter में आपको 14 different color variants देखनी को मिल जाती है जहाँ पे आपको Indie Blue, Midnight Black, Matty Silver, Pristine White, Mystic Gold, Volcano Red, Matty Blue, Titanium Grey, Wellnut Brown, Starlight Blue, Sunlight Evro, Autonom Brown, Royal Wine और Matty Starlight Blue color variant देखनी को मिल जाती है Lighting के बारे में बात करें तो TVS Jupiter में आपको front में LED headlame के साथ bulb indicator देखनी को मिल जाती है और उसी के साथ आपको rear में halogen tail name के साथ bulb indicator देखनी को मिल जाती है instrumental cluster के बारे में बात करें तो TVS Jupiter में आपको analog plus digital instrumental cluster देखनी को मिल जाती है जहाँ पर आपको कुछ-कुछ base variate में आपको fully analog instrumental cluster देखनी को मिल सकती है जहाँ पर आपको speedometer, odometer, fuel meter और time देखनी को मिल जाती है और उसी के साथ आपको eco mode, power mode, left right indicator, low beam, high beam और engine malfunction और exclometry sign भी देखनी को मिल जाती है handle bar के बारे में बात करें तो TVS Jupiter में आपको left hand side में low beam, high beam, left right indicator और horn switch देखनी को मिल जाती है और उसी के साथ right handle bar में electric start switch देखनी को मिल जाती है fuel tank के बारे में बात करें तो TVS Jupiter में आपको 6 liter का massive fuel tank देखनी को मिल जाती है और अगर mileage के बारे में बात करें तो TVS Jupiter में आपको 45 से लेकर 55 km per liter की mileage देखनी को मिल जाती है इंजिन के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको 109.7 CC की सिंगल सिलिंडर 4 स्टोग CVTI fuel injected BS6 compliant engine देखनी को मिल जाता है जहाँ पर आपको 7.47 PS की maximum power और 8.4 Nm की maximum torque देखनी को मिल जाती है Gearbox के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको fully automated gear देखनी को मिल जाती है Top Speed के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको 83 km per hour की Top Speed देखनी को मिल जाती है Suspension की बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको front में telescopic hydraulic suspension और rear में 3 step adjustable coil spring होई तो hydraulic dampers देखनी को मिल जाती है breaking के बारा मैं बात करें तो TBS Jupiter में आपको front में disc और rear में drum brake की सुविथा देखनी को मिल जाती है पर कुछ-कुछ TBS Jupiter का ways variant में आपको दोनो front और rear में drum brake की सुविथा देखनी को मिल जाती है टायर साइज के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको front में 90 by 90 section की 12 inches वाला और rear में 90 by 90 section की 12 inches वाला T-less टायर देखनी को मिल जाती है Will type के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको एलॉ यूज देखनी को मिल जाती है और अगर उसी के साथ seat height के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको 75 mm की seat height देखनी को मिल जाती है Ground clearance के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको 150 mm की ground clearance देखने को मिल जाती है और उसी के साथ आपको 107 के जिसकी car weight भी देखने को मिल जाती है exhaust के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको cubic shape exhaust देखने को मिल जाती है और उसी के साथ आपको chrome finish exhaust guard भी देखने को मिल जाती है seat type के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको single seat देखने को मिल जाती है और seat comfort के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको comfortable seat cushioning भी देखने को मिल जाती है boot space के बारे में बात करें तो TBS Jupiter में आपको 18 liter का boot space के पास seat देखने को मिल जाती है उसके अलावा स्कूटी में आपको लेडिस फोटरेस, पिलियन ग्रैब रिल्स, USB चार्जिंग सॉकेट, सेमी सर्कल मिरर, डबल स्टेंड और अंडर वेली के रिवेंग होल्डर भी देखने को मिल जाती है प्रैजिंग के बारे में बात करें तो, TBS Jupiter में आपको 5 डिफरेंट देखने को मिल जाती है जहाँ पर फर्सली बात करें तो, TBS Jupiter Sheet Metal Wheel Variant आपको 69,342 रुपीज की एक शोरूम और 83,623 रुपीज की ओनरूट प्रैजिंग में देखने को मिल जाती है सेकंड, TBS Jupiter Standard Variant आपको 71,067 रुपीज की एक शोरूम और 85,390 रुपीज की ओनरूट प्रैजिंग में देखने को मिल जाती है थर्डली बात करें तो, TBS Jupiter ZX Variant आपको 75,642 रुपीज की एक शोरूम और 90,072 रुपीज की ओनरूट प्रैजिंग में देखने को मिल जाती है फोर्थ, TBS Jupiter Classic Variant आपको 79,412 रुपीज की एक शोरूम और 93,932 रुपीज की ओनरूट प्रैजिंग में देखने को मिल जाती है और लास्टली TBS Jupiter ZX Dix with a Intel Go जिसकी एक शोरूम प्रैज से 79,442 रुपीज की और ओनरूट प्रैज से 93,963 रुपीज की So I hope कि मैं सारी टोपिक अच्छी से कबर कर पाया हूँ, फिर भी अगर कोई टोपिक रहे गया है तो प्लीज मुझे कॉमेंट बोक्स पे बता देना I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल पे न आया हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, और अगर आपको ऐसी वीडियो देखना पसंद है तो आप बेल नोटिफिकेशन को ओन करके रख सकते ह ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन अब तक पहुँच सके, तो फिर मिलेंगे और एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाई